मेरे terrace garden में लगी हुई सब्जियों की क्या कंडीशन चल रही है, उनकी हार्वेस्टिंग करूँगी, साथ में कुछ ज़रूरी tips भी शेयर करेंगे। मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. सबसे पहले दोस्तों ये है ककड़ी का प्लांट जिसमें कि लीफ माइनर का अटैक बहुत ज़्यादा हो गया है। जब मैंने इसमें पहली बार देखा तभी आठ दस पत्तों में मुझे मिला, काफ़ी फैल गए थे बहुत जल्दी। और जब मैंने इसमें जो है जैविक कीटनाशक बना करके डाला तो दोस्तों वो असर नहीं करा। जब चीज़ें बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाती हैं, कोई भी चाहे कीड़ा मकोड़ा हो, मिलीबग हो, एफिड्स हो, कुछ भी हो, फंगस हो, जब बहुत ज़्यादा हो जाता है दोस्तों तो कोई भी आपका ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड असर नहीं करता है। तो इस तब उस केस में आपको केवल केमिकल पेस्टिसाइड यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन जब हम अपने खाने की सब्जियों में अगर केमिकल यूज़ कर दिया तो मेरे ग्रो करने का फ़ायदा ही क्या हुआ। तो इसलिए मैंने जो था जब देखा सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल मेरी चली गई है, तो जिन पत्तियों में बहुत ज़्यादा अटैक था उनको मैंने हाथ से ही निकाल करके सीधे गार्बेज में फेंक दिया है और छोड़ दिया है कि अब इन प्लांट्स की लाइफ बहुत होगा, एक महीना चलेगी। दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब भी आप सब्जियां लगाइए उसके आसपास आपको फूल ज़रूर लगाने हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो सब्जियां हैं इनके हैंड पॉलिनेशन करना पड़ रहा है कि कोई भी जो तितली हैं, बीज हैं, ये सब आ ही नहीं रही हैं, तो इसलिए फ्लावर्स भी लगाइए सब्जियों के पास ज़रूर। हाँ, मेरे किसी फ्रेंड ने कहा था कि अब की आप जो है हार्वेस्टिंग का वीडियो नहीं शेयर कर रहे हो, तो फ्रेंड्स उसका मेन कारण ये है कि मेरी एक दिन में बहुत ढेर हार्वेस्टिंग नहीं होती है। अब देखिए सब्जियां तो इतनी लगी हैं, हमें ज़रूरत के मुताबिक जब ज़रूरत जैसी पड़ती है मैं उसको हार्वेस्ट करके ले जाती हूँ। मैं वेट नहीं करती हूँ, जैसे ये इतने टमाटर दिख रहे हैं आपको, अब मैं वेट नहीं करूँगी कि ये सारे टमाटर पहले लाल हो जाएं फिर इसमें वीडियो बनाऊँ। तो ये देखिए इसमें भी मिलीबग का अटैक हो गया है। वैसे अब तो बहुत गर्मी पड़ रही है, अब ये टमाटर का भी प्लांट जल्दी ही मेरे यहाँ पर अब ख़त्म भी हो जाएगा। ये पहचान हो जाती जब बहुत कीड़े अटैक करने लगे तो समझ लीजिए लाइफ साइकिल ओवर हो रही है। तो अब इतने ये टमाटर लगे हुए हैं, अब एक एक करके सभी पीले पड़ेंगे, इनको मैं हार्वेस्ट करूँगी एक दो एक दो करके। तो अब ये है कि मुझे डेली ध्यान ही नहीं आता कि मुझे ये वीडियो मतलब बनाना भी है इसका, कभी-कभी तो याद आ जाता है। ये है कि अगर हम कंटिन्यूसली कोई हार्वेस्टिंग कर रहे हैं तो कोशिश करते हैं कि प्लांट में हफ्ते में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल दें। और जब लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाने का ध्यान नहीं रहता है तो दोस्तों उसमें जो है मैं जो स्लो रिलीजिंग खाद होती है, चाहे कंपोस्ट है चाहे वर्मी कंपोस्ट है, कुछ नहीं मिलता है तो बोन मिल, नीम की खली, जाइम का मिक्सचर मिलाकर ही मिट्टी में मिक्स कर देते हैं। वो धीरे-धीरे उसके न्यूट्रिएंट जो हैं मिट्टी में रिलीज़ होते रहते हैं और प्लांट खींच लेता है। मतलब कहने का ये है कि जो हमने प्लांट से लिया तो उसको रिटर्न भी करना ज़रूरी है। टमाटर भी कई बार जो है हल्का सा पीला भी मुझे दिखता है ना तो मैं उसको हार्वेस्ट कर लेती हूँ, क्योंकि किचन में रख देती हूँ तो वो लाल अपने आप ही हो जाता है। ये ककड़ी मैंने हार्वेस्ट कर ली थी, काट लिया था, तब मुझे याद आया कि इसका वीडियो बनाना है तो मैंने अलग से आपको इसको करके दिखाया है। ये पहले ही कट चुकी थी। तो अब ककड़ी वगैरह भी है तो ये है कि जैसे ही मैच्योर होती है मैं तोड़ लेती हूँ। डेली भी नहीं होती कि ऐसा नहीं कि मैं डेली ककड़ी मिल रही है, ऐसा नहीं दोस्तों, लेकिन चार पाँच दिन में ऐसा है कि दो तीन दो तीन मिलती रहती हैं तो मेरा जो है रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। हम लोग जो है दो ही लोग हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, जितनी भी सब्जी ग्रो करते हैं ये बहुत ज़्यादा हमारे हिसाब से हो जाती है। ये बैगन भी जो है छोटे हैं, गर्मियों में जो है इनका साइज़ अपने आप ही थोड़ा छोटा हो जाता है, सर्दी में यही बड़े बड़े रहते हैं। तो अब इतने भी बैगन हो गए हैं तो दोस्तों ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा हैं दो लोग के हिसाब से। तो मुझे ये भी या तो फ्रिज में इनको स्टोर कर दो या फिर बांट दो। अब ऐसा लगता है कि जब इतनी सब्जियां लगा रहे हैं, फ्रेश हमको मिल ही रही हैं, तो मैं फ्रिज में बहुत दिन क्यों स्टोर करूं। बहुत होता है आदमी दो तीन दिन की सब्जी रख लेता है। तो इसीलिए जो है हार्वेस्टिंग के वीडियोस रेगुलर नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों इस समय ध्यान रखिएगा कि कीड़ों का अटैक बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। देखिए हमने लापरवाही कर दी है, क्योंकि गार्डनिंग के जब सब काम आपको करने होते हैं तो आप हर जगह ध्यान नहीं दे पाते हो, कुछ ना कुछ मिस हो ही जाता है। तो भगवान ना करे आपके संग होए, मैं तो कर हो जाता है मेरे संग, तो मैं इस कम, कमी को एक्सेप्ट कर रही हूँ। गार्डनिंग दोस्तों मेरा एक शौक़ है, पैशन है, जिसको कि मैं कंटिन्यू करती रहती हूँ। दोस्तों अपने हाथों से उगाई हुई ऑर्गेनिक सब्जी आपको खुशी बहुत देती है, सुकून बहुत देती है। तो इसलिए जो भी कम और ज़्यादा मिलती है, खुश रहिए और मस्त रहिए, गार्डनिंग करते रहिए। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।